दोस्तो cricket match तो हम में प्यारी है और आपको भी बहुत प्यारा होगा cricket match तो cricket match में कुछ ऐसे बाते हैं जो शायद हमें और आपको नहीं पता रहता है जैसे duck जी हर डॉक्त मतलब क्या होता है जी हां और बहुत कमाल कमाल सी बाते है जो आपको इस वीडियो में पता चलेगा इसके लिए आपको जूरे करनाओं का स्पोस्टाइब हिंदी पे ताकि मैं आज आपको सब कुछ बता सेखू दोस्तों यह जो डख है यह डख का मतलब जो है वह आपको शायद पता चल गया होगा मैंने पिछले वीडियो में बताया था डख का मतलब होता है जीरो तो यह कैस सब्सक्राइब भड़े अकशरों में प्रींस रिटाइड टू दर रॉयल पैविलियन और डख के अंड़ा तो बतक के जो अंड़ा होता है वह दिखने में कैसा है जीरो जैसा या फिर जीरो कैसा होता है बतक के अंड़ा जैसा तो तब से इसका प्रजलन शुरु आहे और ये जब पहली बार चुपपाएगा उसके बाद मालों वाइरल हो गया वाइरल तो आज के जमाने में तब भी इसको वाइरल ही माना जाता है जी आप पूरे दुनिया में फैल चुका था ये बात अब बाद में धीरे धीरे डक्स एक से अभी एक छुट गया डक्स छुट गय दोस्तो एक 크icket match में कोई जीरो रन पह आउट होता है तो उसे डक आउट कहा जाता है या फिर दक कहा जाता है और वे अगर एक बाल यानि शिर्फ एक बॉल फेस करके कोई रन ना बनांगर आउट हो जाए तो उन्हें कहा जाता है या उसके बाद कोई अगर बन्दा दो क्या यूठ होते है तो उसको कहा जाता है पौंज डग और यह फीलिंग होता है ओलिंपिग में ब्रॉंज मैडल मिनने जैसा यह फीलिंग तो आपको कुछ यह से पता था नीचे कॉमन सेक्षिन में जरू लिखेंगा दोस्तों साथ में यह भी लिखें कि क्रिकेट के बारे में आपको और क्या जनकाई चाहिए मुझे इंतिजार रहागा दोस्तों आपके मीठे मीठे कॉमेंट का